हूथी पर हुए जबरदस हमले पर अमेरिका और ब्रिटेन को सीधी सीधी चेतावमी दी है इरान और हूथी ने मिलकर एलान कर दिया कि इस हमले के बाद से अब लाल सागर में दुश्मनों के सभी जहाजों पर भयंकर हमले शुरू होने जा रहे हैं हूथी पर खूनी हमले अमेरिका ब्रिटेन का बदला शुरू इस वक्त पूरे मिडलीस्क से लेकर मध्य पूरू एशिया तक जबरदस्त हमले हो रहे हैं मिडल इस्ट में इस्रेल हमास को लगभग सौ दिनों से मिटाने की कोशिश कर रहा है लेकिन हमास अभी भी इस्रेली सैनेकों को निशाना बनाया जा रहा है इधर मध्य पूरो एशियाई देश यमन में मौजूद हो थी विद्रोहियों ने पिछले 40 दिनों के अंदर ऐसा घदर कटा हुआ है कि अमेरिका और इस्रेल समेथ 15 देश हो थी के हमलों से काम रही है यमन से घजादर कांपे 15 देश लाल सागर में यमन के हूथी लड़ा के ना सिर्फ अमेरिका और इस्रेल के कार्गो पर मिसाईलों और प्रोंच से हमले कर रही है बलकि इस्रेल और अमेरिका का साथ देने वाले 13 देशों के मालवाहक जहाजों को निशाना बनाया जा रहा है उन्हें पकड़ा जा रहा है लगभग 2000 से ज्यादा कार्गो शिप ने लाल सागर में हूथी के खौफ से जाना बंद कर दिया है हूथी ने लाल सागर में अपनी हमलों से ऐसा हाहकार मचा दिया है हूथी पर भयानत हमले किया है अमेरिकी मीडिया के दावों के मुताबिए चेंचा, यमन में हूती की 16 लोकीशन पर 60 से ज्यादा टार्गेट्स को अमेरिका और बृतन ने मिल कर तबा किया है, जिसकी वज़े से हूती को भारी नुकसान हुआ है。 भूथी के अधिकारी होसान अल-एजी ने सुईकार किया है कि अमेरिका और ब्रेटन जहाजों, पंडुपियों और युद्धक विमानों ने बड़े पैमाने पर हमले किये हैं। दावों के मताबिक अमेरिका और ब्रेटन के हमले में होथी के कम से कम पांच लोग मारे गए हैं। पर किये जा रहे अब हूद पुर्व हमलों का सीधा जवाब है। इतिहास में पहली बार जहाजों पर हमलों में एंटि शिप वैलेस्टिक मिसालों का इस्तिमाल हो रहा है। हूदियों के हमलों के जल्दे लाल सागर से गुजरने वाले दो हजासों अपना रास्ता बदलना पड़ा है। बाइडन ने आगे कहा है कि लोगों और शिपिंग भूट वो बचाने के मैं और कड़े आदेश देने से पीछे नहीं प्रोका। अमेरिका और योके के हमलों के बाद हूदियों ने भी जंग का एलान करते हुए जवाबी हमले शुरू कर दिये हैं। योके की सेना ने बड़े पैमाने पर आक्रामक हमला किया है जिसका हम मूतोर जवाब देंगे। अब आप ये भी जान लीजिए कि हूथी कहां कहां हमले कर रहा है और कैसे कर रहा है। मेरे पीछे की इस बोलती तस्वीर को आप बेहत बारीकी और गौर के साथ देखें। ये लाल सागर है जिससे समझना जरूरी है क्योंकि इस पर ड्रोन हमले किस तरह से हो रहे हैं वो आपको बताते हैं हूती इस वक्त अमारिका और इस्वेल समेत 15 देशों के माल वाहक जहाज यानी कार्गो शिप कार्गो शिप कौन सी टार्गेट कार्गो शिप जो आपको इस वक्त जलते हुए नजर आ रहे होंगे इस पर जबरदस खौसनाक हमले हूती के जरिये किये जा रहे हैं और हैरानी की बात तो ये है कि शिया संगठन चरम पंथी संगठन हूती कार्गो जहाजों पर एंटे शिप बैलिस्टिक मिसाल से ताबर तोड़ हमले देखे किस तरह से किये जा रहे हैं जिसकी वज़ा से अमेरिका बिटेन समेत 15 देशों के जहाजों को भारी नुकसान हुआ है यानि कि टार्गेट में है ये कार्गो शिप और इसमें 15 देश शामल हो चुके हैं जिने ये नुकसान यहाँ पर उठाना पड़ा हूती ड्रोन से भी जहाजों पर हमले पर हमले य हूती को ये ड्रोन इरान दे रहा है यानि कहीं और से नहीं बलकि इरान से उसके पास पहुँच रहे हैं जानकारी ये भी दे दे कि शिया देश इरान हूती के शिया लड़ाकों को अमेरिका और इसरेल पर खौफनाक हमला करने के लिए जम कर हतियार दे रहा है और हूती ज्यादा देशों के कारगो शिप गुजरते हैं और इसके लाव़ा अरब सागर में भी घुठी ने अपने खौफनाक हमले जो हैं वो और भी ज्यादा तेश करदी है तो पर जिलकर भाक यहाँ पर खो रही है जिससे ये जो जो इलाका है वो जंगी इलाके में तबदिल हो रहा है बदलता जा रहा है जो इन तीन तस्वीरों के जरीया आपको समझ आ रहा होगा यानि कि ड्रोन अटैक टार्गेट कार्गो शिप और यहां पर भी देखिए टार्गेट कार्गो शिप की बाथ हम कर रही